वेलकम टू माई चैनल आई एम शहापुंदीन हमद तो आज के वीडियो में हमें स्टडी करेंगे अनाटॉमी ऑफ मेटा कारपल्स एंड अनाटॉमी ऑफ फिलेंजेड और वीडियो के एंड में मैं आपको अपन लिंग के अनाटॉमी से रिलेटेड कुछ कोस्टिन दूंग नमबर उफ मेटा कारपल्स हमारे हैंड में होते हैं five in each हैंड !! अनन नम्ट आफ फिलेंजेड इमूर्छन इस हैंड इस फोटिन कांटिंग होता है नमर इंडीड होता है फिलेंजेड का वह थांस性 ज yarn the one be your name फjemμεने उसका फिलिंड मैंद 质स किसजज तो मेटकुब जो होता है फर्स्ट डिजिट का वह सौटेस्ट मेटकॉरपल है और destruction चांट स्ट्राइब कार्पल से मुधि और इस अग हиях यह सता है और साफट यह किम यह बेसे सब ह Danish कि जो कि आर एडा में कर दोदे हैं उनका इभी फैलर е मिह यह होता है इपिफाइस वह हेड में होता है except first metacarpal जिसका इपिफाइस है इपिफाइस बेस में होता है जो middle finger का metacarpal है वह longest metacarpal है और axis of reduction and abduction metacarpal of 3rd digit के सेंटर से पास करता है यहां सेंटर से पास करता है यह question पूछा जाता है axis of reduction and reduction कि समेट कारपल से पास करता है तो वह 3rd metacarpal से पास करता है और फास्ट metacarpal के बस में यहां से fracture होता है उसको कहते हैं बनेट् फ्रैक्चरर ये qësčion फ्रिक्वेंट्ली पूछा जाता है एक Samplext exam में तो याद रखियेगा यहां पे first metakarpal के base में fracture होता है उसको कहते हैं बनेट फ्रैक्चर बनेट्स फ्रैक्चुर नेक्स्ट जो फ्रिक्वेंटली कोसे निराइज होता है वो पूछा जाता है आपसे बोडी स्प्लिंट की इसको गहते हैं तो जब फ्रेक्चर होता है फिलेंजिस के अपर पोर्शन में तो दो फिंगर को आपस में जॉइंट करके ऐसे इसको बेंडेज किया जाता है उसी को इसारी इस pornography करते है नेक्स्ट एटेजमेंट ऑफ मेटाकर Whenever तो को फ़ेस्ट मटबस का इसे मार्पल यनी थम के नीचे जो मेटाकर्पल इसको श्युच्कर इज़त से तीन मर्द्द's का इतीरिक्रमेंट फोफ में सॉ इसलिगा में मेंहिन कारिक्रापले अच्मयन aumentar को हो स् abductor polisius, longus, and third is, first, palmar, interoceus, interoceus, इसमें, जो, third होता है, यह, first metacarpal, से, raise करता है, बाकि, यह, oponence polisius, and abductor polisius, longus, यह, first metacarpal में आके, insert होते है, और, जो, first metacarpal होता है, उसका, joint form करता है, terpezium, जो, carpal है, terpezium, from the base side, में तो कारपल से टर zeollar होता diver क्या इसे फिर्सामय घार है क्यारफ कर बेस जॉइंट फिर्म करता है साइडल जॉइंट नेक्स्ट मेटा करपल सर, में एटेजमेंट गर जाहिए डहींग है लुड़ार इसमें भी विल्रफ्स कशिसितफोर के सब्सक्राइब रटीले ल़्येजिट कर्ण पी रटीले लगी second extensor extensor curvae radialis longus extensor curvae radialis longus and third one is oblique head of public head of the abduct public head of the adapter policies adductor policies इसमें जो third one होता है ये second metacarpal से rise करता है और ये दोनों muscles second metacarpal में आके insert होते हैं second metacarpal जो होता है वो terpezium trapezoid जोर्ड एंड केपिटेट ये तिनों कर्पल से हैं कर्पल बॉन तर्पीजियम तर्पीज्वाइड एंड केपिटेट तो इन तिनों से है second metacarpal joint form करता है third metacarpal third metacarpal is the longest metacarpal तो इसे चार muscle attach होते हैं first होता है फ्लेक्जर कर्पाई radialis लग्यू दो आव्यू घद्रेक्जर कर्पाई radialis बॉन मैं दोग्यू ये आव्यू दिए ऑ्रफंद कर्पाई radialis बूश मैं अना समी होता हैं वादर्प्प्मार कें धुर्थ by Radialis Bravis third message जो होता है वो Oblick Head of Adductor Policies Oblick Head of Oblick Head of Adductor Policies and fourth is Transverse Head of Adductor Policies Transverse Head of Adductor Policies इसमें जो Oblick Head of Adductor Policies and Transverse Head of Adductor Policies ये दोनों मसल third metacarpal से rise करते हैं flexor carpi radialis and extensor carpi radialis brevis ये दोनों मसल third metacarpal में आके insert होते हैं और ये joint form करता है capitate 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 and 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 metacarpal से भी joint form करता है third and fifth metacarpal से joint form करता है कौन सा fourth metacarpal अब next हम पढ़ेंगे 5th metacarpal fifth metacarpal में दो मसल हम को पढ़ना है extensor carpi radialis extensor carpi alnaris and second one is oponence digitimini me oponence digitimini me oponence digitimini me digitimini me digitimini me mind form करता है metacarpal bone and fourth metacarpal fourth metacarpal first question which of the following bone is the first one to start ossification answer को comment box में send करें second question fracture of humerus at mid shaft is likely to cause injury to each of the following nerves third question attachment of biceps brachii are to all of the following except question number four all of the following muscle are flexor of the wrist except question number five the axis of abduction and adduction of digits passes through the center of which digit next question all are heads of triceps brachii except question का answer आफ comment box में send करें और वीडियो को अपने friend circle में share करें thank you for watching here we will give it to the next one